आज हम लोग बात करेंगे English So Marks 12th Class आपको मालूम है कि 12th Class का जो आपका English का बुक है उसमें तीन भाग पढ़ना है पहला आपका प्रोज, दूसरा पोएम और तीसरा स्टोरी ओफ English तो इस वीडियो में आज हम लोग बात करेंगे प्रोज सेक्षन यानि की गद्यांस गद्य खंड का तो जितना भी important objective आपका प्रोज सेक्षन से बनता है lesson 1, lesson 2, lesson 3 और lesson 4 से आज मैं आपको बताऊंगा एक एक point को बढ़ियां से समझने का परियास कीजिएगा lines आपका बेद ही important है आपके exam के लिए तो चलिए एक एक point को बढ़ियां से समझते हैं lesson 1 आपका है प्रोज सेक्षन में Indian civilization and culture भारतिये शभ्यता और संस्कृती जो की एक essay है essay लेक निबंद Indian civilization and culture किस ने लिखा है तो महात्मा गांधी जी ने लिखा है अब इनके बारे में एक एक point को समझते हैं बापु अथवा राष्ट पिता के नाम से विख्यात मुहन दास करमचंद्र गांधी 1879 में इनका जनम हुआ था 1869 1948 में इनका मृत्यु हुआ था 1879 में जनम मृत्यु इनका 1948 एक राजनितिक यह होने से ज्यादा एक आत्मिक नेता स्प्रिच्वल लीडर आपका पेपर में यदि पूछेगा स्प्रिच्वल लीडर तो आपका क्या होना चाहिए महात्मा गांधी और इनको किस नाम से विख्यात है बाप अथवा राष्ट पिता के नाम से दूसरे पॉइंट की तरह बढ़ते हैं 1915 से 1918 यानि कि 1915 से 1948 तक वे भारतिये राजनिती में चाहे रहे फ्रोम 1915 तिल 1948 यानिती पॉलिटिक्स बात करते हैं थर्ट नंबर पॉइंट की 30 जनवरी 1948 को एक सनकी के हाथो मारे गए यानित अट दा हैंड्स ओफ ए फैनिटिक अर्ण 30 जनवरी 30 जनवरी 1948 को एक सनकी के हाथो मारे गए बात करें पॉइंट नंबर 4 की तो उनकी आत्मकथा ओटो बायोग्राफी का क्या नाम है माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ कई बार पेपर में आपका आज जुका है वेरी वेरी इंपोर्टेन क्वेस्टन कर लीजेगा यहाँ पर ये उनकी आत्मकथा का नाम माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ पांचवा आपका है कि पत्र यंग इंडिया गांधी जी के द्वारा लिखा गया है कभी-कभी पत्र भी आपका पूछ लेता है तो पत्र का नाम आपके क्या होज़ेगा यंग इंडिया अब बात करते हैं कि इंडियान सिविलाजेशन एंड कल्चर में कि समुद्धे पर बात की गई है आखिर क्या बताना चाहते हैं गांधी जी तो देखिए इंडियान सिविलाजेशन एंड कल्चर में गांधी जी भारतिये सभ्यता की सुद्र बुनियाद के बारे में बताते हैं जो की समय के साथ साथ सखलता पुरवक डटी हुई है पस्चमी सभ्यता बहुत तिकता को स्वीकार करती है जबकी भारतीय सभ्यता ने तिकता का गांदी जी इसमें कह रहे की हमारी जो सभ्यता है आज की नहीं है कई हजारों वर्ष पहले की है और ये आज भी कायम है हम लोग जल्दी कोई परिवर्तन को स्विकार नहीं करते हैं जैसा कि पस्ठिमी सभ्यता में होता है वे लोग बहुत तेकता को स्विकार करते हैं जबकि भारतीय सभ्यता नहीं तेकता की The Western civilization which has tendency to privilege मेटरलीटी केननोट मैच दा इंडियन सिविलाजेशन दैट एलिवेट्स दा मोरल बिंग इंडियन सिविलाजेशन एंड कल्चर में गांधी जी भारतिय सभ्यता की सुद्र बुनियात के बारे में बताते हैं जो की समय के साथ साथ सफलता पुरवक डटी हुई है पस्चिमी सभ्यता भौतिकता को स्विकार करती है जबकी भारतिय सभ्यता नैतिकता का तो यह आपका हो गया लेशन वन इंडियन सिविलाजेशन एंड कल्चर का वेरी वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट अब बात करते हैं लेशन टू भारती जमाई होम यह एक स्पीच है इस पॉइंट को भी आप इंपोर्टेंट समझ जहेगा कि भारती जमाई होम क्या है एक स्पीच है किसके द्वारा दिया गया है डok.्टर जाकीर हुसें जी के द्वारा तो इनके बारे में एक एक पॉइंट को समझते हैं हैदराबाद में जनमें, डॉक्टर जाकिर हुसेन, जनम आपका 1897, और इनका मिरित्यू, 1969, 1979, एक उच्च कोटी के सिक्छावीद, एजुकेशनिस्ट थे, हैदराबाद में जनमें, जनम अब यदि आपका पूछ लेगा, तो आंसर क्या होना चाहिए, हैदराबाद, आंधर पॉइंट नमबर टू की बात करें, तो डॉक्टर हुसेन भारत के राष्टपती, 1967 में बने, इससे पहले उन्होंने बिहार के राज्यपाल के रूप में अपनी सिवाएं दी, यदि एक्जाम में पूछता है कि भारत के राष्टपती बनने के पहले वे किस राज्य के रा पॉइंट नमबर फूर, भारत इसमाई होम उस भासन का अंस है, जो उन्होंने 1967 में राष्टपती के रूप में सपत लेने के बाद दिये, ठीक है, भारत इसमाई होम is an extract from the speech he gave in 1967 after taking the oath as president, जब ये राष्टपती पद की सपत ले रहे थे, तो इन्होंने अपने भासन में जिक्र किया था, भारत इसमाई होम, भारत मेरा घर है, भारत के राष्टपती के रूप में, अपने प्रथम भासन में, डॉक्टर हुसैन जी ने भारतिये संस्क्रीती की संपूर्णता की सेवा करने की सपत ली थी, तो ये हो गया आपका लेसन 2 से जो भी important, आपका point बनता है, वो मैंने आपको बताया, बताया, लेसन 3 की बात करें, एपींच ओफ स्नफ, आपको मालू में एक स्टोरी है, किस के दवारा लिखा गया है, मनुहर मालगोनकर जी के दवारा, इनकी जनम की बात करें, तूनी सो तेरा, अब point नमबर वन की बात करें, तो मनुहर मालगोनकर is a well-known novelist and short story writer, very very important, double mark कर द मनुहर मालगोनकर is a well-known novelist and short story writer, यानि कि novelist के साथ क्या थे, लगू, कथा, लेखक भी, जिनके नाम से 25 पुस्त के प्रकासित हो चुकी है, 25 books, तीसरे point की बात करें, इनकी महत्वपून रचना का ट्रीक, तो ध्यान से सुनिएगा वो ट्रीक आपको बिलकुल याद हो जो गंगा नदी के किनारे बैट कर ड्रम बजा रहा था, मुंबई का एक राजकुमार जो गंगा नदी के किनारे बैट कर क्या बजा रहा था, ड्रम बजा रहा था, तो मुंबई से याद रखियेगा, Bombay, Beware, the Princes, राजकुमार, Bend in Ganges, distant drum, ये ट्रीक आपको एक अंक जरू पूर दिला देगा मुंबाई का एक राजकुमार जो गंगा नदी के किनारे बैट कर ड्रम बजा रहा था बॉम्बे बीवेर दा प्रिंसेज इबेंडिन गंगेज डिस्टेंट ड्रम अब बात करते हैं कहानी की देखिए जब भी आप कहानी पढ़िएगा तो पूरी कहानी क्योंकि क्वेस्टन आपके बीच से भी पूछे जाते हैं और जब आप एसे पढ़िएगा कॉमेडी पढ़िएगा तो बायोग्राफी अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा तो आपका तीन जो है आपका 11 में स्टोरी है ध्यान से सुनिएगा एक अंक जरूर मिल सकता है आ आपको यह तीनों आप नोट कर लीजिए अब देखिए कहानी के जो बीच का भाग उससे में क्वेस्टन आपको बता रहा हूं वेरी वेरी इंपोर्टेंट लेखा के मामा का नाम नानुका का लेखा के मामा का नाम यदी पूछता है और तो आपका अंसर क्या हुनों चाहि नानुका का और यह दिली गए थे दो तीन दिन के लिए ये भी पूइंट आपनों लेखा के मामा का नाम नानुका का और यह दिली गए थे दो तीन दिन के लिए पांचवा पूइंट आपका है कि लेखक जब टोकरी के साथ स्टीशन पर निकला तो किससे टकराया था यद पोइंट तो हब करा ड्रफा बहार कम मरवादी और इसके बाद की घटना क्या हुआ कि टॉकृглий में से आपका मियाओ मयाओ की आवाज आया था याणि कि आप दो-दो पोइंट एक वेस्टिन में लेकख को इस्टेशन के बाहर क्या दिये नानुका का तोlles टॉकरी टॉकरी ल दर्जे के टिकट पर दूसरे दर्जे में यात्रा किये ये भी पॉइंट वेरी बरी इंपोर्टेंट है नानु काका तीसरे दर्जे के टिकट पर दूसरे दर्जे में यात्रा किये साथमा पॉइंट मा के जोर देने पर लेखक दो दिन की छुट्टी लिया वेरी बरी इंप क्वेस्टन आपके लिए मा के जोर देने पर लेखाक दो दिन के छुट्टी लिया और दो पहर के बाद नानु काका को नौर्थ ब्लॉक ले गए प्वाइंट नम्बर एट लेखा कौन सा कोट पहना था तो भाई जोधपूरी और पगड़ी का रंग नारंगी प्वाइंट नम्बर नौ नानु काका ने कितने रुपए का चेक काटा 1,000 रुपए कुछ और प्वाइंट की बात करें हजरत बढ़का अली राजदूर सुहालाल रतिराम का बेटा था और ग्यारा नमबर पॉइंट नानुका का मंतरी से मिलने आए थे दिली तो यह आपका हो गया है पिंच आफ स्नॉप से इंपोर्टेंट पॉइंट आपका आप एक कॉपी में नोट कर लिजेगा अब नेक्स्ट चैप्टर की तरह बढ़ते हैं आई हाब ए ड्रीम तो नेक्स्ट चैप्टर अपका है लेशन फोर आई हाब ए ड्रीम जो की एक स्पीच है मार्टी लूथर कींग जी के द्वारा दिया गया और यह कहां के थे अमेरिकन थे जनम की बात करें 1929-1929 और इनका मृत्यू 1967 मार्टीन लूथर कींग के बारे में समझते हैं मार्टीन लूथर कींग एक इसाई नेता थे कौन से थे इसाई नेता थे और इन्होंने एक अंदोलन ने स्टार्ट किया जिसका नाम मोंटे गॉमरी बस बोई कोट अंदोलन ठीक है अंदोलों का नाम आप याद रखिएगा पॉइंट नमबर थ्री नोबेल पुरुसकार इनको कम मिला 1964 में 1964 पॉइंट नमबर फोर की बात करें 4 अपरेल 1968 को टेनीज के मेंफीस सहर में किंग की धोखे से हत्या कर दी गई कौन से सहर में मेंफीस सहर में किंग की धोखे से हत्या कर दी गई पॉइंट आई हाव ए ड्रीम एक भासन का अंसे जो उन्होंने 28 अगस्त 1963 को वासिंग टन में लिंकन मेमोरियल हॉल की सिढ़ियों पर खड़े होकर दिये थे आई हाव ए ड्रीम यदि आपका पेपर में पूछ लेता है कि भासन कब दिये थे 28 अगस्त 1963 कहां दिये थे वासिंग टन में लिंकन मेमोरियल हॉल की सिढ़ियों पर इसमें अलबामा राज्य देखिए अलबामा राज्य का जब भी जिक्र होगा तो आपका अंसर मार्टी लुथर कींग होगा वेरी वरी इंपोर्टेंट आपके लिए और आई हाव ए ड्रीम जो स्पीच है आखिर इसमें ये कहना का चाह रहे थे तो ये गोरे और कालों के बीच जो डिफरेंस जो अंतर है उसको दूर करने के लिए ये काम किये इसमें अलबामा राज्य को एक विक्सीत तथा स्वेत वकालों के मध्धे नसलिये भेद भावस रहित राज्य के रूप में देखने के अपने स्वपने के बारे में कहते हैं इन्होंने एक सपना देखा था कि अलबामा जो राज्य है उस राज्य में काले और गोरे के बीच के अंतर को क्या किया जाए समाप्त किया जाए सात्वा पॉइंट आपका है कि दा कंडिशन ओफ दा निग्रोज वाज अपॉलिंग बिलकुल सही यानि कि काले लोगों की जो पीती थी यह बहुत ही डरावनी थी तो बिलकुल सही है तो यह आपका पॉइंट हो गया लेशन फोर आई हाब ए ड्रीम जो की एक स्पीच है मार्टी लूथर किंग जी के द्वारा दिया गया कहा के थे अमेरिकान थे 1929 में जनाम 1968 में मृत्यो एक हिसाई नेता थे मोंटे गुमरी बस बॉयकोट अंदोलन शुरू किये नोबल पुरुसका 1964 में मिला टैनीशी के मेंफिस सहर में किंग की धोके से हत्या कर दी गई आई हाव ए ड्रीम एक वासन है जो उन्होंने 28 अगस्त 1963 को वासिंग अटन में लिंकन मेमोरियल हॉल की सिड़ियों पर खड़े होकर दिये थे अलबामा राज्जी को एक विक्सित राज्जी के रूप में देखना चाहते थे जो की इनका सपना था उस समय तो यह आप अच्छी तरह से नोट कर लिजेगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर शेयर कर दिजेगा चैनल को सबस्क्राइब कर दिजेगा ओके धन्यवाद